एक किसान के खेत में सांप और चूहे दोनों थे, लेकिन वह इससे अनजान था। एक दिन रात में खेत से गुजरते हुए सांप ने उसे पैर में काट लिया, पर जैसे ही उसने नीचे झुककर देखा तो उसे भागता हुआ चूहा दिखा। किसान को लगा कि चूहे ने काटा है, इससे वो निश्चिंत हो गया और इलाज नहीं कराया। सौभाग्य की बात थी कि अधिकांश सांपों की तरह वह सांप भी जहरीला नहीं था, सो उस पर उसका कुछ असर नहीं हुआ। किसान अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लग गया, बात आई गई हो गई। कुछ महीनों बाद फिर से रात में खेत से गुजरते हुए अचानक उसे चूहे ने काट लिया, लेकिन इस बार नज़र झुकने पर उसकी नज़र सांप पर पड़ी। सांप दरअसल चूहे का शिकार करने के लिए उसके पीछे लगा था। सांप को देख के ही किसान चक्कर खा के गिर गया। इलाज हुआ, लेकिन उस पर कुछ खास असर नहीं हुआ। धीरे धीरे किसान की बीमारी मानसिक हो गई थी। सीख, जीवन की अधिकांश चिंताएं भ्रम के कारण उपजती हैं। जीवन के संकटों पर गौर करके देखें, कहीं ये आपके भ्रम तो नहीं।